कीहलो फ्रेंड्स आज में नम्किन बिस्किट बनाऊंगा इससे हैं मार्जेरिन नहीं मुझे पूस्ता बटर से भागव कर, इसमें सुल्ट नहीं है जिसे अंबूल बटर में सॉल्टी रहता है इसमें अल्सॉल्टेट बटर है हमारा बेकरी में इसा बॉक्स आता है यह मार्जरिन में अब लोग फुरूड केक्स बना सकते हैं बिस्किट बना सकते हैं यह भी एक बटर है अब लोगों को किसी-किसी को समझ में आता है कि मार्जरेन क्या है एक बटर है यह भी एक बटर है अभी मैं नमकिन बिस्कीट बनाऊंगा तो नमकिन बिस्कीट का रेसिपी अभी एड़ कर रहा हूँ देखिए मार्जरेन 500 ग्राम लिया है मैंने और आइसिंग सुगर आइसिंग सुगर लेगा में 250 ग्राम क्योंकि इसमें सुगर कम डालेंगे इसलिए सॉल्टी वाला बिस्किट बना रहे हैं नमकिन वाला बिस्किट बना रहे हैं इसलिए सुगर कम डालेंगे 250 ग्राम सुगर डालेंगे मैशिन में फीट कर लिया इसको अभी मिक्सिंग करेगा जब तो मारजरीन और आइसिंग शुगर मिक्स हो रहा है तब तोग हम फ्लार और मिल्क पाउडर बगरा सो भूट कर लेंगे अभी फ्लार लेंगे 650 ग्राम और मिल्क पाउडर 50 ग्राम इस पर मेने baking powder एड़ नहीं करेगा या egg अड़ एड़ नहीं करेगा eggless बणाओंगा अब देखे पालडर 50 ग्राम फ्लार लिया मैंने 650 ग्राम तो 500 ग्राम मर्जेरिन में 250 ग्राम आइसिंग सूगर 650 ग्राम फ्लार 50 ग्राम milk पालडर अब दो कि रोस्ट जीरा 15 ग्राम कि नम्किन बिस्किट बना रहे हैं इसलिए सॉल्ड डालेंगे तो सॉल्ड 15 ग्राम कि मिल्क पाउडर और फ्लार को हम स्टेन कर लेंगे फ्रेंड्स यह जो मेरा रेसिपी है सबसे अच्छा रेसिपी है ज्यादा जड़ बाला रेसिपी नहीं है सबसे असान रेसिपी है आप लोग मेरा रेसिपी से बनाईए और कैसे बिस्किट हो रहा है कॉमेट में बताईए मेरा रेशिपी को फोलो कीजिए और मेरा वीडियो अगर अच्छा लगता है अब लोग को लाइक एंड सस्क्राइब कीजिए घंटी वाला बटम जरूर दबाईए अगर घंटी वाला बटम नहीं दबाएंगे तो जो मैं दुसरा वीडियो डालूँगा तो नोटिफिक्शन आपके पास नहीं आएगा तो नोटिफिक्शन आने के लिए घंटी वाला बेल आइकन वाला इसको बेल आइकन वाला घंटी दबाईए जो दुबारा मैं वीडियो डालूँगा आपके पास नोटिफिक्शन आएगा अब लोग वीडियो को पूरा वाच नहीं करते हैं वीडियो को देखते नहीं है वीडियो को देखो पूरा वाच करो रेसिपी को फोलो किजिए और बनाईए कैसा बना सकते हैं बनाईए मैं तो रेसिपी से बना रहा हूं अप लोग को दिखा रहा हूं अच्छा हो रहा है त को श्केसे बाद Comments पे बताईएा को हुआ है है। अभी मिशन हमारा हुआ मSp मेर्द कर दिया मीक्स हो गया हुआ है उस पर थोड़ा चीर जीरा डाला रॉस्ट जीर तो पाकने के बाद आप लोग देखिए कैसा मस्त दिखता है और खाने के लिए भी बहुत अच्छा होगा इसमें मिल्क पाउडर डाला मैंने शॉल डाला जीरा डाला तो उसके टेस्टी जो कितना है अच्छा लगता है बहुत अच्छा अब लोग मेरे रेसिपी से बना के ट्राइ कीजिए कैसा लगता है अब लोग कॉमेट पर बताईए अच्छा लगता है या नहीं कॉमेट पर बताईए और मेरे वीडियो को लाइक और सस्क्राइब कर दीजिए मैं मोबाइल पे बना रहा हूं मोबाइल पर बनाने के बाद उसको ाडा इडिटिंग करता हूँ और भाइस देता हूं कि यह कहला में बनाता हूं मोबाइल पक्कनने वाला भी कोई नहीं रहता है मैं मूबाइल को एक जगा पे रख देता हूँ इसके बाद बनाने का स्टार्ट करता हूँ इसलिए अप लोग को अच्छा से दिखाने पता हूँ कि चारत और अप से दिखाने पता हूँ एक साइड से रख देता हूँ इशके बाद उसको वीडियो रकडिंग करके बनाता हूं अब लोगो को दिखाने के लिए मैं मौबाइल पे वीडियो रकडिंग करके दिखता हूं कोई कोई फ्रेंड्स कमेट में बोलते हैं से अच्छा हुआ तो अच्छा लगता है सुनके कि अच्छा हुआ है अच्छा है अच्छा है अच्छा लेकित बेल दिया हुआ अभी उसका ऊपर जो रच किया वह था जी रहा हो उसका उपर डाला उसके बाद वेलन से थोड़ा हलका प्रेस करने का अभी पहला लाइब से जो नीचे फ्लार मैंने डॉस्ट किया था अभी कैसे निकलता हूं देखिया इसे फ्लार निकल देने का कि कितना अच्छा सब फ्लार सब निकल गया ना नीचे अभी एक बिस्कुट कटिंग करने के लिए जो किसे के लिए कर दोटाना वो स्केल टाइप की मैं नहीं लिए तो उसकेги मैं कंटर से क्ट्ниंग करेगा या बिस्किट कbor रहता है लेकिन बस्किट का क्टर मिरबास नहीं मैंने स्केल का मदब से अभी को तिक डिकर रहा हूं कि इसकेल नहीं है लेकिन स्केल देशा है इस भी क्या होता है कुछ बिस्किट एक साइज का बनता है कि इसे मेजरमेट करके कटिंग करने का कि लेकितना मस्त स्केल पर सीधा हो रहा अच्छा हो रहा कटिंग कि अच्छा है कि अच्छा है कि अच्छा है कि आप विडियो पर बने रहे हैं विडियो को पूरा वाज कीजिए उसके बाद आपको पता चले है कि बिस्किट कैसे बनता है कितना मस्त बनेगा नमकिन बिस्किट में आप लोगो दिखाऊंगा बना के अभी देखें वीडियो पर बने रही है मेरा विडियो को दिखने के लिए थेंक्यू इसो सॉल्टी बाला बिस्किट में बना रहा हूं नमकिन बाला मारजरीन से अप लोग बटर से भी बना सकते हैं जो सॉल्टेड बटर होता है उस पर सॉल्ट थोड़ा कम डालने का चैसे में 500 ग्राम मारजरीन पर 15 ग्राम सोल्ट डाला इसमें यह मारजरीन पर सॉल्ट नहीं है तो इसलिए 15 ग्राम डाल रहा हूं अभी जो शॉल्ट बाला बटर से आप अब बनाईंगे अपको ये मारल रिजरीन नहीं मिल रहा है अगर सल्टरड बाला बटर भी होता है अगर सल्ट बाला बटर से बना रहे है तो मैंने अभी 500 ग्राम पे डाला 15 ग्राम तो आप 10 ग्राम एड़ किजिए सॉल्ट और शॉल्ड ज्यादा और कम होने से बिस्किट का टेस्ट जो होता है अच्छा नहीं लगता है इसलिए सबसे बेकरी में जो हिसाब होता है रेसिपी रेसिपी चाही होना है अगर रेसिपी चाही नहीं है गड़बड है तो आपका बिस्किट कर टेस्ट चाही नहीं लागेगा तो होगा भी नहीं अच्छा तो प्रोपार रेसिपी फोलो किजिए और बनाके कि टेस्ट कीजिए कैसा होता है टेस्ट कैसा है कि जो मैंने सोल्ड डाला है फिप्टिन ग्राम 500 ग्राम मार्जरीन पर यह पर्फेट है कि अच्यार की अच्छंग कर बचने के बाद मस्त मों में डालते हैं पहुरा पाउटर जीशर में लागता है चाहदा फिर्ट किन नहीं शोल्डी कूकिज बोला तो नम्किन बिस्किट पूरा नाम वह इसा नहीं है लिए टेस्ट होता है उसे ही टेस्ट बढ़ा एक्ट्रे में ने बना लिया ऐसे कटिंग करके हैं अभी मैं टोटर दो आटरे ने बनाऊंगा और थोड़ जयदा हो जाएगा और एक्ट्रे पी थोड़ा होगा भी यह जो साइब से बचाता हूं उसको फिर मिक्स करके बेल के कटिंग करके उसको भी बनाता हwang करेंगे अब एक स्केल से जो मैं कर रहा हूं यह ज्यादा बड़ा नहीं है चोटा है तो इसलिए उसको 170 डिगरी पे 10 मिनिट्स लग रहा है बेकिंग के लिए अगर आपके पास स्केल बड़ा है तो अब लोग बड़ा साइज बना रहा हूं तो इसी सबसे टाइमिन लगाने का मेरे पास जो अबन है उसके 170 में 10 मिनिट्स के लिए बग गया है और पका हूंगा अब लोग देखिए कैसे होता है कि 160 पर पका सकते हैं 15 मिनिट्स के लिए अगर आप 170 में पका रहे हैं तो 10 मिनिट्स के लिए अभी मैंने ओभिन पर टेंबरेचर 170 डिगरी अब अन्यों करके रखा था 170 डिगरी टेपनेशर देखें अभी मेरा सब हो गया मैं ट्री को बेकिंग के लिए कुकिज को डाल रहा हूं 10 मिनिट्स के लिए देखें अब टेंड मिनिट्स हो गया है विजिए बिस्किट पक के रेडी है मैं अब लोग को दिखाऊंगा कैसा हुआ मैं इसकी किनिवाला गीषग्रा जी कर सॉल्टी वाला विस्किट इसे यंदिध्यक के रीडे इसे है मेरा सब्सक्राइब केंट्स किया इसे kind 가지고 बनें अर्था सीजिए और स्ट दीखाऊंगा इसे सब्सक्राइब कि दिखाऊंगा कैसे हुद्ड कितना मस्त क्रांची हुआ और मस्त पग्या बहुत अच्छ होगा मैंने एक पीश खा लिया देखिए कभी इसको आप स्टोर करके रख सेकते हैं कोई ग्लास पे या कांच का जार पे कि 15-20 दिन के लिए रहेगा खाने के लिए बहुत आच्छा हुआ है मेरा वीडियो को देखने के लिए थेंक्यू तरह कै यह दो